कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव और आप मेरे साथ देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम batapnedeshki। तो जो आज हमारा कार्यक्रम का मुद्दा है वो मुद्दा है देश के सबसे बड़े आबादी वाले राज्य और जहां पर अभी हाल में ही विधानसभा चुनाव हुए और एक सरकार, एक पार्टी ने सैंतीस साल पुराना मिथक तोड़ा और दोबारा सत्ता में वापसी की लगातार। और वो पार्टी है भारतीय जनता पार्टी, जिसने उत्तर प्रदेश में सैंतीस साल बाद मिथक को तोड़ते हुए दोबारा वापसी की और फिर वही मुख्यमंत्री जो 2017 में बने हुए थे, उसके बाद 2022 में दोबारा उन्होंने अपना कार्यकाल शुरू किया। और जैसा कहा जा रहा था कि जनता ने उन पर विश्वास दिखाया, विश्वास इसलिए दिखाया कि जनता ने उनको तमाम चीज़ों पर, तमाम वादों पर दरकिनार करते हुए तमाम जो विपक्षी दल हैं, मुफ्त की राजनीति हुई, मुफ्त के वादे किए गए, बिजली मुफ्त और तमाम तरह की योजनाएं, उन्होंने पैसा देने की बात कही गई, लोगों को सहारा देने की बात की गई और तमाम तरह के मुफ्त के वादे इस चुनाव में किए गए थे। पर जनता ने सारे वादों को विपक्ष के दरकिनार करते हुए उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार को दोबारा मौका दिया। और दोबारा मौका इसलिए दिया कि उनको लग रहा था कि हाँ कुछ बेहतर करेंगे और जो अब तक किया है वो ही शायद बेहतर परिणाम लाया था। कुछ सकारात्मक सोच जनता के बीच गई थी और जनता जनार्दन होती है। और जब जनता को लगा कि हाँ इनके वादों में जो उन्होंने वादे पहले किए थे वो पूरे किए, इस बार वादे जो करेंगे वही पूरे करेंगे, इसी जनता ने मुफ्त के तमाम वादों को दरकिनार करते हुए दोबारा सरकार बनवाई। और जो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने 25 मार्च को जो शपथ ली, तो शपथ लेने के साथ साथ जो बावन मंत्री उनके विभागों बनाए गए उन पर भी पूरा विश्वास दिखाया गया। तो तमाम जो मंत्री थे नए बनाए गए, तमाम मंत्रियों की जो कार्यभार थे वो बदलाव किए गए और तमाम ऐसे बड़े चेहरे रहे जिनकी छुट्टी कर दी गई। और छुट्टी क्यों कर दी गई भाई? उनका अपना एक सोचना है और सरकार का जो अभी फिलहाल जो एजेंडा है वो जनता के साथ न्याय करना है। और जनता ने जो विश्वास भारतीय जनता पार्टी की सरकार पर दिखाया है उस विश्वास को काबिज करते हुए बेहतर काम करने हैं, क्योंकि इसी काम के ब्याह पर, इसी काम के आधार पर आपको 2024 में भी जाना है। जी हाँ, 2024 के चुनाव होना है और 2024 के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को लोकसभा में अगर जीत हासिल करनी है तो उन्हें देश के सबसे बड़े आबादी वाले राज्य यानी सबसे ज्यादा लोकसभा सीटों वाले राज्य उत्तर प्रदेश में अपना पुराना प्रदर्शन को दोहराना होगा। और इसी प्रदर्शन को दोहराने के बाद ही वह केंद्र में दोबारा सरकार बनाने की सोच सकते हैं, जैसे 14 में हुआ, 19 में हुआ और अब वही परिवर्तन और वही चमत्कार की उम्मीद भारतीय जनता पार्टी की, की जो लोग हैं, जो नेतृत्व है, वो उम्मीद करता है कि 2024 में भी वही होगा।
तो ज़ाहिर तौर पर कहा जाता है कि सरकार जो केंद्र सरकार बनती है उसमें उत्तर प्रदेश की हमेशा महत्वपूर्ण भूमिका रहती है और सीटों के लिहाज से महत्वपूर्ण है। और अगर देखा जाए कि जनता ने बड़ा विश्वास दिखाते हुए, जनता तो वही है, चाहे पार्षदी चुनाव हो, चाहे विधानसभा चुनाव हो, चाहे विधान परिषद चुनाव हो, चाहे लोकसभा चुनाव हो, सब चुनावों में वोट जनता ही करती है, जनता के प्रतिनिधि करते हैं। तो यहाँ जनता का रोल सबसे जरूरी है और जनता का ही रोल है, जनता ही जिसको चुनती है वही सत्ता की कुर्सी पे जाके बैठता है। तो 2022 में जब जनता ने बड़ा फैसला दिया और सारे कयासों को दरकिनार करते हुए भारतीय जनता पार्टी को दोबारा सरकार बनाई, तो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने उनके साथ न्याय करते हुए ये बात साफ कर दी कि इस बार उनकी जो पारी है वो पारी पिछली बार जैसी नहीं रहेगी, इस बार वो पिछली बार की पारी से भी ज्यादा ज्यादा बेहतर काम करते नजर आएंगे। और ऐसा हुआ भी, जब सरकार बनी तो सरकार बनने के साथ ही जो सबसे बड़ी घोषणा की गई वो घोषणा की गई कि जो अन्य योजना है उसको तीन महीने के लिए बढ़ाएंगे। बढ़ाएंगे क्यों? क्योंकि अभी भी देखा जा रहा है कि कोरोना के जो चौथी लहर उसकी आशंका लग रही है और कहीं ना कहीं और एक सवाल ये भी था कि जिस तरह से जनता ने पिछली जो लगातार समय में देखे दूसरी रही, तीसरी लहर रही और बहुत बड़ी जो आर्थिक समस्याएं जनता के बीच रही और लगातार महंगाई बढ़ रही है, क्योंकि जिस तरह से विदेश में आप देख रहे हैं यूक्रेन रूस संकट चल रहा है, जिससे तमाम चीज़ों के दाम बढ़ रहे हैं और जब कहा जाता है जब ईंधन के दाम बढ़ते हैं तो उससे जुड़ी हुई तमाम चीज़ों के दाम बढ़ते हैं, तो ये संकट भी है। और इन संकट भी ऐसा भी नहीं है कि इसका कोई आधार नहीं है। हमारे पड़ोसी देशों में आप इस संकट की परिकल्पना देख सकते हैं कि किस तरह संकट विकराल होता जा रहा है, पर वही हिंदुस्तान में हम देख रहे हैं कि संकट का कोई प्रभाव नहीं पड़ रहा। हालांकि महंगाई बढ़ रही है, पर जो सरकारें हैं वो सरकार भी सोच रही है कि नहीं, अगर महंगाई बढ़ रही है तो कहीं ना कहीं हम जनता को राहत देंगे। और जैसा कि विपक्ष कह भी रहा था कि नहीं, जो आपकी खाद्यान्न योजना है केवल मार्च तक रहेगी, जैसे मार्च खत्म होगा और उसके बाद ये खाद्यान्न योजना खत्म कर दे, ये इसका चुनावी योजना है। तो सरकार ने सबसे पहले उसी बिंदु पर अपना प्रहार करते हुए, अपनी बात रखते हुए और न्याय करते हुए ये कहा कि हम खाद्यान्न योजना तीन महीने के लिए बढ़ा रहे हैं। और उसी शाम जब केंद्रीय मंत्रिमंडल की बैठक हुई, केंद्रीय कमेटी की बैठक हुई, तो वहां पर भी बड़ा फैसला लिया गया और देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बड़ा ऐलान करते हुए कहा कि जो प्रधानमंत्री मुफ्त राशन योजना है उसको भी बढ़ाते हुए छह महीने के लिए बढ़ाते हैं और अब योजना सितंबर 2022 तक चलेगी। यानी उत्तर प्रदेश की जनता को यहां पर तीन महीने मुख्यमंत्री राशन योजना भी मिलेगी और छह महीने प्रधानमंत्री राशन योजना भी मिलेगी। यानी आपको खाद्यान्न के लिए परेशान नहीं होना पड़ेगा। महंगाई कितनी बढ़ती रहे पर आपको दिक्कत नहीं होने वाली है। ये सरकार ने जो वादा किया था वो निभाया।
और साथ ही साथ अगर सक्रियता की बात करें तो योगी आदित्यनाथ ने शुरुआत में ही बता दिया था कि इस बार हमारी पारी दूसरी होने वाली है, क्योंकि मंत्रिमंडल में वो फेरबदल किए जिसकी उम्मीद किसी को नहीं थी। तमाम ऐसे चेहरों की छुट्टी कर दी गई जो सरकार में बड़े कद्दावर माने जा सकते हैं। जीत कर आए वो, इसके बावजूद छुट्टी, और कई बड़े ऐसे चेहरे रहे जो हार भी गए, यानी जनता ने उनको नकार दिया। पर जनता ने जिनको चुना है उनको सत्ता की कुर्सी तक पहुंचना बहुत जरूरी होता है और एक माध्यम चाहिए सेवा करने के लिए। और योगी सरकार ने अपने 2.0 कार्यकाल यानी दूसरी पारी की शुरुआत की 100 दिन के एजेंडे के साथ कि अब सरकार 100 दिन का एजेंडा बना रही है और एजेंडा बनाया और उसके हिसाब से काम होना शुरू हो गया है। 100 दिन का एजेंडा उन्होंने इसलिए रखा कि सारे मंत्री अपने अपने विभागों की 100 दिन की योजनाएं बताएंगे, उसी योजनाओं पे काम होगा। और इन योजनाओं पे भी मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का कहना है कि महीने बार इसकी समीक्षा वो खुद करेंगे, प्रत्येक योजना की, प्रत्येक विभाग की, और 15-15 दिन में उस विभाग के मंत्रियों को खुद उस योजना की समीक्षा करनी पड़ेगी और साथ ही साथ क्या काम हो रहा है, कैसे हो रहा है और क्या हम करने वाले हैं अगले 100 दिनों में, इसकी भी रूपरेखा उनको हर 15 दिन में मीडिया के माध्यम से बतानी होगी। भाई जनता को बतानी है क्योंकि आपको जनता ने चुना है। और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने ये चीज साफ कर दी है कि इस बार जो पहल है वो कहीं केवल कागजों पर नहीं रहेगी। अगर कुछ योजनाएं आप बना रहे हैं तो उनका आपको बेहतर क्रियान्वयन करना है। हालांकि सरकार ने अधिकांश योजना बनाई थी, उनको पूरा भी किया, पर कहीं ना कहीं हम देख रहे थे कि कोरोना जो महामारी रही, जो वैश्विक महामारी रही, उसके चलते सरकार की तमाम योजनाओं पर असर पड़ा, लेट हुई, दिक्कतें आई, क्योंकि आम जनमानस उस समय को बचाना बहुत आवश्यक था। उस समय देश की जनता को, प्रदेश की जनता को सबसे पहले उनकी रक्षा करनी जरूरी थी और जिसको करने में मुख्य-, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ बिल्कुल सही साबित हुए। पहले टीम 11, फिर टीम 9 बैठक करते हुए यहाँ तक कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ खुद कोरोना संक्रमित हुए और संक्रमित होने के बावजूद उन्होंने बेहतर काम किया और जनता को तमाम ऐसे व्यवस्थाएं दी जिससे जनता इस वैश्विक महामारी में अपने आप को बचा पाई। हालांकि मौत हुई है, पर मौत का भी आंकड़ा इसलिए जरूरी है क्योंकि अगर इतनी बड़ी महामारी जिसमें बड़े-बड़े देश जो कि बेहतर तकनीक वाले देश है, बेहतर स्वास्थ्य व्यवस्था वाले देश से हैं, अगर उनको उनके यहाँ पर मौतें हुई हैं तो उसके हिसाब से अगर हम देखें तो भारत, हिंदुस्तान में, उत्तर प्रदेश में उतनी मौतें नहीं हुई जितनी की उम्मीद की जा सकती थी। महामारी आई, मौतें हुई, कोई विकल्प नहीं था, केवल विकल्प वैक्सीनेशन था। और वैक्सीनेशन में भी अब मैं आपने देखा है कि 30 करोड़ वैक्सीनेशन उत्तर प्रदेश में हो चुका है, जो आज का आंकड़ा है।
और पूरे देश में लगातार वैक्सीनेशन हो ही रहा है और बूस्टर डोज की शुरुआत भी हो चुकी है। तो कुल मिला के कोरोना को जो रोकने का जो जो एक व्यवस्था है वो है वैक्सीनेशन। उसमें भी देश की बात करें चाहे प्रदेश की बात करें, अव्वल दर्जे पर चल रही मेहनत चल रही है और देश ने स्वतः खुद तीन वैक्सीन बनाई है, यानी हमको वैक्सीन पर किसी देश पर आधारित नहीं होना पड़ा और हमारे यहाँ के वैज्ञानिकों ने विशेष काम करते हुए कोरोना के समय में तीन वैक्सीन दी और उन वैक्सीन से आज जनता को लाभ मिला है और जनता आज सुरक्षित है। खैर, हमारा मुद्दा कोरोना नहीं है, पर हमारा मुद्दा यहाँ पर है कि योगी सरकार का जब दूसरा कार्यकाल शुरू हुआ कि सौ दिन का एजेंडा बनाया और सौ दिन के एजेंडे में तमाम बातें रखी गई कि क्या बातें हैं, क्या क्या हमको करना है। तो सबसे बड़ी जो बात रखी गई वो रखी गई मेडिकल पर कि हमको स्वास्थ्य व्यवस्था को मजबूत करना है, क्योंकि अगर स्वास्थ्य व्यवस्था मजबूत है तो जब देश सुरक्षित रहेगा, जो देश की जनता है वो स्वस्थ रहेगी, तो निश्चित रूप से विकास बेहतर होगा। क्योंकि लाभ तभी हो पाएगा जब देश के कर्णधार, देश के युवा, देश की जनता बिल्कुल स्वस्थ रहे और स्वस्थ और सुरक्षित जीवन जिए। तो यहाँ पर सबसे बड़ी बात यह है कि जो मेडिकल है वहाँ पर जो मेडिकल सीट है उनको बढ़ाने की बात की जा रही है, पैरामेडिकल स्टाफ को बढ़ाने की बात की जा रही है और तमाम ऐसी बातें हैं जो मेडिकल क्षेत्र को बेहतर करेंगी, चाहे वो भी केयर यूनिट हो गई, चाहे ऑक्सीजन सेंटर हो गए, चाहे आपके ऑक्सीजन प्लांट हो गए, और चाहे आपकी नर्सिंग की सीट्स हो गई, चाहे एमबीबीएस की सीट हो गई, चाहे परास्नातक डॉक्टरी की सीट हो गई, इन सारी सीटों को बढ़ाने का बात हो रही है और बढ़ाई जाएंगी। पहला एजेंडा। उसके बाद जो एजेंडा चल रहा है वो चल रहा है ओडीओपी का, वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट। सरकार की पिछले कार्यकाल की बड़ी योजना थी और उसके तहत हर डिस्ट्रिक्ट का एक बड़ा प्रोडक्ट निकाला गया और उसको बेहतर तरीके से स्वरोजगार के माध्यम से आगे बढ़ाया गया। यानी जो आपके जिले की पहचान है, अगर अलीगढ़ का ताला मशहूर है तो ताले को किस तरह से विकसित करना है, उसको कैसे देश विदेश पहुंचाना है, कैसे इसको देश भर में पहुंचाना है, इसकी चुनौती को पूरा करना बहुत जरूरी है। और ओडीओपी उत्पाद की योजना थी, उससे बेहतर परिणाम सामने आ रहे थे और सामने आ रहे हैं और सरकार इसको दोबारा करेगी। और साथ ही साथ सरकार ने बड़ा फैसला लिया कि इन सौ दिनों में हम चालीस हजार पद भरेंगे नौकरी के, जिसमें केवल और केवल दस हजार तो केवल पद पुलिस विभाग के हैं। तो चालीस हजार भर पद भर के हम सबसे पहले बेरोजगार की जो समस्या जो लगातार सुरसा मुंह निकाली चली आ रही है उसको कम करेंगे। हालांकि सरकार ने पिछले कार्यकाल में पद बांटे, पर यहाँ पर जो अब नई सरकार है, हम नई सरकार पर बात करेंगे तो यहाँ एजेंडा है चालीस हजार पदों को पूरा करने का, जिसमें दस हजार पद पुलिस विभाग के हैं और बाकी तीस हजार पद अन्य विभाग के हैं। साथ ही साथ अगर हम एजेंडे की बात करें तो शुरुआत की स्कूल चलो अभियान से चार अप्रैल की शुरुआत हुई और चार अप्रैल को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने स्कूल चलो अभियान की शुरुआत करते हुए कहा कि इस बार जो हमारे नौनिहाल हैं उनका सौ परसेंट नामांकन होना चाहिए, यानी जो आपके माध्यमिक और उच्च विद्यालय है वहां पर सौ परसेंट नामांकन होना चाहिए और प्राथमिक विद्यालयों की दशा बदलनी चाहिए।
आप इंफ्रा बढ़ाइए, आप व्यवस्था करिए, आप भर्ती करिए, आप आया लगाइए, आप मिड डे मील को व्यवस्थित करिए और साथ ही साथ यूनिफॉर्म, मोजे, बस्ते और जैसी तमाम जो सरकारी योजना है इसका खाता नौनिहालों के अभिभावकों के खातों में भेजें। ये व्यवस्था स्कूल चलो अभियान और इसमें संकल्प लिया गया है। जैसे कि जो नई शिक्षा नीति आई है, नई शिक्षा नीति के हिसाब से जो कहा गया है कि हमको एक व्यवस्थित तरीके से शिक्षा के स्तर को पहुंचाना है, उसके लिए शुरुआत की गई और स्कूल चलो अभियान की शुरुआत की। और इसके साथ तमाम एजेंडे हैं। मैंने आपको मेडिकल की बात की, मैंने शिक्षा की बात की, इसके अलावा ओडीओपी की मैं बात कर रहा हूँ। इसके अलावा अटल उद्योग स्थापना योजना एक योजना है जिसके तहत इन्वेस्टमेंट को बढ़ाना है। पिछली सरकार में भी हमने देखा, जो कार्यकाल था उसमें भी हमने देखा कि इन्वेस्टमेंट मीट हुई थी, बड़े बड़े स्तर पर मीट हुई थी, उसके बाद तमाम उद्योग लगाए गए। हालांकि तमाम योजनाएं थोड़ी सी लंबित हुई क्योंकि कोरोना महामारी की विभीषिका के कारण तमाम जो स्किल्ड और नॉन स्किल्ड पर्सन थे, जो लोग थे, जो मजदूर थे, वो सरकार को मुहैया नहीं हो पाया। तमाम जैसे उद्योग थे जिनकी उम्मीद थी कि अब वो भी शुरू होंगे, वो थोड़े से लंबित हुए। अब वो हालांकि अब वो प्रोसेस में है, अब उनकी लगातार क्रियान्वयन हो रहा है। तो सरकार को एक विशेष योजना के तहत सरकार इन्वेस्टमेंट भी व्यवस्था कर रही है कि हमको इन्वेस्टमेंट भी लाना है और इसके लिए बहुत बड़ी समिट मीट बहुत जल्दी इन्वेस्टमेंट मीट होने वाली है, जिसके लिए योजना बनाई जा चुकी है और बहुत जल्दी होगी। इसके अलावा जो और आधार हैं जिन पर और काम होना है, चाहे वो वृक्षारोपण हो गया, प्रदूषण के लिए हमको बहुत बेहतर काम करने पड़ेंगे। इसके अलावा ओडीओपी की हमने बात कर ली है, इसके अलावा स्वास्थ्य विभाग की हमने बात की है, नौकरियों की हमने बात की है, आईटी और इलेक्ट्रॉनिक्स, यानी हमको अगर देश को तकनीकी स्तर पर मजबूत करना है, प्रदेश को तकनीकी स्तर पर मजबूत करना है, तो हमको आईटी और इलेक्ट्रॉनिक्स में भी बहुत बेहतर काम करने पड़ेंगे। अगर जब तक हम आईटी और इलेक्ट्रॉनिक्स में बेहतर काम नहीं करेंगे तब तक आपको क्लियर नहीं हो पाएगा कि क्या आपको करना है और कहाँ तक आपको जाना है। इसके अलावा स्वरोजगार को लेकर तमाम व्यवस्थाएं बनाई गई हैं, खादी ग्रामोद्योग को लेकर तमाम व्यवस्था बनाई गई हैं और कहा जा रहा है कि मेडिकल डिवाइस पार्क ये भी बनाया जा सकता है और इसकी भी प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। और साथ ही साथ जो फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चरिंग जो प्रोसेस है, उस जो पॉलिसी है, उसमें भी संशोधन किए जाने की व्यवस्था की जा रही है, ये बात कहा गई है। और 10 प्राथमिक सेक्टर बनाए गए हैं जिससे कि लोग आगे बढ़ सकें। और साथ ही साथ हम देख रहे हैं लगातार हमारे देश में मृत्यु शिशु दर या शिशु मृत्यु दर कहा जाए तो इसकी लगातार वृद्धि हो रही थी। तो इसके लिए सरकार ने कहा कहना है कि हम स्मॉल बेबी केयर यूनिट लगाएंगे, इसलिए जिससे कि शिशु मृत्यु दर में कमी आए, और इसके लिए सरकार ने व्यवस्था शुरू कर दी है और ये योजना भी 100 दिन के एजेंडे में शामिल है। इसके अलावा सरकार का एक लक्ष्य एक भी है कि हमको प्रति साल में 50,000 लोगों को रोजगार देना है। अभी फिलहाल 100 दिन का एजेंडा है, इसके बाद जो टारगेट बनाया है वो 5 करोड़ लोगों को रोजगार देने का स्वरोजगार, यानी सरकार को लोगों को, जो युवा है और जो लोग हैं, जनता है, उन्हीं लोगों से एंटरप्रेन्योर्स बनाने हैं, मालिक बनाने हैं, नौकरी देने वाला बनाना है, नौकरी लेने वाला नहीं बनाना है। जब लोग स्किल्ड रहेंगे, नौकरी देने वाले बने रहेंगे, तो बेरोजगारी जो समस्या है वो स्वतः ही हल हो जाएगी। और सरकार ने इसके लिए एक व्यवस्था बना ली है और समीक्षा कर रही है। और जैसा कि अभी हाल में ही मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का ये बड़ा बयान आया था, उन्होंने कहा था कि अब शपथ ग्रहण के बाद आज 10 तारीख हो चुकी है, 10 तारीख को उन्होंने एक बड़ा आदेश दिया था। उन्होंने कहा था कि जो योजनाएं, जो सौ दिन का एजेंडा बनाया गया था, उस पर क्या प्रगति हुई है, उस पर क्या क्या हो रहा है, इस पर सारे विभागों के जो मंत्री हैं, जो उसके प्रभारी हैं, वो सारे लोग जनता, मीडिया के माध्यम से जनता को बताएं कि अभी 10-15 दिन में कितना काम हुआ है और इसकी शुरुआत हो चुकी है। मैं आपको बता दूं कि कल प्रदेश के जल शक्ति मंत्री स्वतंत्र देव सिंह ने एक मीडिया कॉन्फ्रेंस की थी और मीडिया कॉन्फ्रेंस के माध्यम से उन्होंने बताया था कि सिंचाई परियोजनाओं में किस तरह से हम लगातार वृद्धि कर रहे हैं और क्या हमारा लक्ष्य है और हम कितने लक्ष्य को कब प्राप्त कर लेंगे और हमारी शुरुआत कहाँ से हुई है और कौन कौन सी योजनाओं पर काम होना शुरू हो गया है जिसको हम सौ दिन के एजेंडे में पूरा कर लेंगे। इसके साथ ही आज प्रदेश के कृषि मंत्री सूर्य प्रताप शाही, जिनको दोबारा मौका गया उसी पद का, शायद बेहतर काम किए और सरकार ने विश्वास जताते हुए उनको कहा कि आप दोबारा इस विभाग को संभालिए, इस मंत्रालय को संभालिए। और उन्होंने भी आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, उन्होंने बताया कि कृषि जो तमाम तरह की योजनाएं हम ला रहे हैं और सौ दिन के एजेंडे में कौन कौन सी योजनाएं हमारी शामिल हो चुकी हैं और किन पे क्या काम हो रहा है और बाकायदा इसकी समीक्षा भी हो रही है। तो मैंने आपको बताया कि मुख्यमंत्री का कहना है कि पंद्रह पंद्रह दिन पर जो उस, उस विभाग के, उस मंत्रालय के मंत्री रहेंगे वो समीक्षा करेंगे, उसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे, मीडिया के माध्यम से जनता को बताएंगे और हर तीस दिन में, फिलहाल सौ दिन के एजेंडे में हर तीस दिन में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ स्वयं उन सारी योजनाओं की समीक्षा करेंगे, उनके क्रियान्वयन की प्रगति देखेंगे, किस तरह से क्रियान्वयन हो रहा है, कैसे काम हो रहा है और कहाँ तक ये योजना की सफलता पूरी हो पाएगी लक्ष्य के अनुरूप। तो उत्तर प्रदेश में जो शुरुआती एजेंडा बनाया गया वो सौ दिन का एजेंडा इन्वेस्टमेंट पर लेके, स्वास्थ्य को लेके, बेरोजगारी को लेके, नौकरी को लेके, इलेक्ट्रॉनिक्स को लेके, योजनाओं को लेके, खाद्यान्न योजनाओं को लेके, कृषि को लेके, सिंचाई को लेके, पेयजल को लेके और तमाम ऐसी जन सुविधाएं जिनकी सीधा सरोकार आम जनता से सीधा सिर प्रभाव आम जनता को पड़ता है, उन सारी विभागों से जुड़ी योजनाओं की शुरुआत इन सौ दिन के एजेंडे में हुई है। और सरकार का अपना सोचना है कि अगर हम सौ सौ दिन के एजेंडे बनाएंगे तो निश्चित रूप से हम कम समय में बेहतर काम कर पाएंगे। क्योंकि बेहतर काम यहाँ पर जनता को भी दिखाना है कि जनता ने आपको मौका दिया है तो जनता के साथ आपको न्याय करना है, और बेहतर काम आपको इसलिए भी दिखाना है क्योंकि आपके सामने सबसे बड़ा चुनाव यानी आम चुनाव यानी लोकसभा चुनाव 2024 के सामने है और ये आपकी चुनौती है, क्योंकि अब आपके दो साल के कार्यकाल पर ही जनता लोकसभा में मोहर लगाएगी। अगर आपने बेहतर काम कर दिए, जनता के हित में काम कर दिए, जनता के जो निर्णय है, जनता ने आपको जो परिणाम दिया है, आपको दोबारा सत्ता की कुर्सी बैठाया है, अगर उस पर बैठाया है और आपके साथ जनता ने उम्मीद लगाई है, अगर आपने वैसे काम कर दिए तो निश्चित रूप से 2024 में भी उसको आपका लाभ मिलेगा और आप दोबारा जनता का विश्वास जीत पाएंगे। तो यहाँ पर जो एजेंडा है वो बहुत बड़ा है और साथ ही साथ इस एजेंडे में मैं आपको बता दूं, एक जो सबसे बड़ी बात है नगर विकास की। नगर विकास यानी कि प्रत्येक नगर का डेवलपमेंट कैसे हो। अगर हम राजधानी लखनऊ की बात करें तो तमाम चीजें हैं जिन पर अभी काम होना बाकी है, चाहे स्वच्छता अभियान हो, चाहे पेयजल हो, चाहे आधुनिकीकरण हो, चाहे रोड हो और चाहे प्रदूषण हो। तमाम ऐसे बिंदु हैं जिन पर हमको काम करना होगा, क्योंकि अगर हम राजधानी को बेहतर विकास के एक आदर्श के रूप में नहीं दिखा पाएंगे तो फिर हम अन्य शहरों को कैसे उस रूप में परिवर्तित कर पाएंगे। तो यहाँ नगर विकास भी महत्वपूर्ण मुद्दा है और जैसा कि हमने बताया है कि इस नगर विकास का इस बार पदभार जो मंत्री बनाए गए हैं डॉक्टर ए के शर्मा, जो कि केंद्र से बीआरएस लेकर एमएलसी रहे और एमएलसी बनने के बाद उनको बहुत बड़ा पद दिया गया है, वो पद दिया गया है उनको नगर विकास, और साथ ही साथ उनको ऊर्जा मंत्री बनाया गया है। और ऊर्जा मंत्री बनने के बाद भी उन्होंने बड़ा फैसला करते हुए कहा कि कम से कम जो दस हज़ार से बिजली के बिल वाले हैं वो लोग अपना बकाया करें। अगर आप बकाया पूरा नहीं करेंगे तो हमें आपके खिलाफ कार्रवाई करनी पड़ेगी। और निश्चित रूप से जो भी ऊर्जा का उपयोग करते हैं, जो भी लाइट का उपयोग करते हैं, इनकी नैतिक जिम्मेदारी है। एक नागरिक होने के नाते अगर आपका कोई मौलिक अधिकार भी है तो आपका देश के पक्ष में भी अधिकार आपका यह है कि देश की जो भी सुविधा का उपयोग करते हैं तो उसका आप समय से भुगतान करें। इसको गलत नहीं मानते हैं, सही बात है, पर कहीं ना कहीं नगर विकास विभाग में उनको बड़ी मेहनत करनी है, क्योंकि जो नीतियां हैं, जो तमाम चीज़ें हम लगातार देखते रहते हैं, तमाम खराब काम होते हैं, चाहे सफाई से लेके लेके सरकार अपने काम करती है, पर कहीं ना कहीं अधिकारी स्तर पे हीला बहाली होती है और इसका परिणाम भुगतती है आम जनता, चाहे पेयजल की बात हो, चाहे सफाई की बात हो, चाहे रोड की बात हो। तो या, यहाँ पर सबसे बड़ी बात यह है कि अगर आपको सौ दिन के एजेंडे को पूरा करना है तो एजेंडे में आपको परिवर्तन भी करना पड़ेगा। परिवर्तन इसलिए करना पड़ेगा कि आपको यह समझना पड़ेगा कि जो आपने एजेंडा बनाया है, चाहे वो इन्वेस्टमेंट को लेके हो, चाहे अटल अवस्थापना उद्योग योजना हो, चाहे मेडिकल की व्यवस्था हो, चाहे सीट बढ़ाने को लेके हो, चाहे बेरोजगारी को लेके हो, चाहे ओडीओपी को लेके हो, पर इसके साथ साथ आपको सौ दिन के एजेंडे में आपको तमाम वो चीजें भी रखनी पड़ेंगी जिनका सीधा सरोकार जनता से है।
आपको प्रदूषण पर भी ध्यान देना पड़ेगा, आपको सफाई पर भी ध्यान देना पड़ेगा, आपको रोड पे भी ध्यान देना पड़ेगा, आपको गड्ढों पर भी ध्यान देना पड़ेगा, आपको आपदाओं पर भी ध्यान देना पड़ेगा और साथ ही साथ आपको जो प्रक्रियाएं हैं, अगर आप कहते हैं कि स्वरोजगार को हमको बढ़ाना है तो आपको लोन जैसी तमाम समस्याओं को भी इतना सरल करना पड़ेगा जिससे एक आम आदमी भी एक एंटरप्रेन्योर यानी एक स्वरोजगार, एक स्वकर्मी और एक स्वरोजगार को लगा से एक दूसरों को नौकरी दे सके। तो इसके लिए सरलीकरण की प्रक्रिया भी होना बहुत ज़रूरी है और ये आज के लिए ज़रूरी है क्योंकि अगर आज हमने नहीं बदला तो हम बेहतर कल की परिकल्पना कैसे कर सकते हैं, तो बेहतर कल की उम्मीद कैसे कर सकते हैं। तो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने अगर सौ दिन का एजेंडा बनाया है तो उनको सौ दिन के एजेंडे में चरणबद्ध तरीके से तमाम उन चीज़ों पे काम करना पड़ेगा जो इस एजेंडा से हो सकता है कि अभी उनको ध्यान ना दिया गया हो, पर ये जरूरी है। लोन सरलीकरण जरूरी है, ऋण का मेला लगा सकते हैं और तमाम स्किल्ड नॉन स्किल्ड लोगों को अपने साथ जोड़ सकते हैं। रोजगार की जो समस्या उसको ख़त्म करने के लिए अगर आप स्वरोजगार की बात करते हैं तो सबसे पहले आपको एंटरप्रेन्योर्स पैदा करने पड़ेंगे, आपको स्वरोजगार लगाने वाले लोग लाने पड़ेंगे और उनको तमाम सरकारी वित्तीय मदद हो, चाहे स्थानीय मदद हो, चाहे ऊर्जा की मदद हो, चाहे व्यवस्थाओं की मदद हो, चाहे लोगों की मदद हो, उनको मुहैया कराएं जिससे वो स्वरोजगार को स्थापित कर सकें और जनता को नौकरी दे सकें, लोगों को नौकरी दे सकें, जिससे कि स्वरोजगार की जो योजना है वो बेहतर क्रियान्वयन हो सके और रोजगार की समस्या उसका एक बेहतर बेहतर निदान हो सके। वो निदान जिससे ये योजना है जो वो बेहतर क्रियान्वित होती रहे और रोजगार की समस्या दोबारा बलबती ना हो। जैसे हम देखते हैं कि रोजगार की समस्या सुरसा की तरह मुंह फाए रहती है और हम तमाम हमारे जो तमाम प्रयास हैं वो कहीं ना कहीं नाकाफ़ी साबित होते हैं, क्योंकि हम सबको सरकारी रोजगार नहीं दे सकते हैं। ये करते हैं क्योंकि उत्तर प्रदेश की आबादी बहुत ज़्यादा है। हम सबको प्राइवेट रोजगार नहीं दे सकते हैं, पर हाँ, हम सबको स्वरोजगार दिलाकर उनको उनके पैरों पर खड़ा करके विकास का एक ढांचा प्रस्तुत कर सकते हैं जो आगामी भविष्य में बहुत काम आएगा। जैसा कि आज जब अमृत शताब्दी महोत्सव हुआ तो केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री अमित शाह ने कहा कि हमको 25 आने वाले 25 वर्षों के लिए संकल्प करना है, देश के युवाओं को संकल्प करना है कि हमको देश को आगे बढ़ाना है। सरकार किसी भी पार्टी के सरकार कोई भी रहे, पर ये युवाओं का जिम्मेदारी है कि वो संकल्प लें और बताएं कि हम 25 साल में बेहतर काम करें, तभी भारत एक विकास की दर पे आगे बढ़ता चला जाएगा और एक ऐसी विकास की एक आदर्श, एक मिसाल प्रस्तुत करेगा जिससे अन्य जो देश हैं वो भी प्रेरणा ले सकेंगे। जैसे आज भी हम देख रहे हैं लगातार कई पड़ोसी देशों में बवाल मचा हुआ है, लोग परेशान हैं और तमाम उनकी जो समस्या है वो घिरती जा रही हैं। पानी हो चाहे दूध हो चाहे अन्य खाद्य सामग्री हो, तमाम हमारे पड़ोसी देश से जहाँ पर दिक्कतें हैं भारत लगातार उनको मदद भी कर रहा है। कोरोना समय में भी भारत ने मदद की है। तो हम चाहते हैं कि देश का युवा भी वो नैतिक जिम्मेदारी ले और 25 वर्षों का ये मार्ग है प्रशस्त करे। अमृत महा जो शताब्दी महोत्सव है, इस माध्यम से देश का युवा समझे कि जो हमने आज़ादी पाई है वो आज़ादी बहुत मुश्किल से मिली है, बहुत संघर्षों के साथ मिली है। इसलिए हमें आज़ादी की कद्र करते हुए आगामी 25 साल के लिए संकल्प लेना और बेहतर काम करना है।
तो जो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने जो एजेंडा बनाया है, 100 दिन का एजेंडा है, बहुत बेहतर है और उम्मीद करते हैं कि उनके एजेंडे में चार चांद लगेंगे और जो उनके मंत्री हैं वो लगातार, जैसे उन्होंने योजना बनाई है कि 15 दिन में आपको समीक्षा खुद करनी है, मुख्यमंत्री खुद 30 दिन में समीक्षा करेंगे और योजनाओं का बेहतर क्रियान्वयन होगा और जिसका लाभ मिलेगा जनता जनार्दन को, कि जनता के साथ न्याय करना भी सरकार की प्राथमिकता होनी चाहिए कि जनता ने जो आप पर विश्वास दिखाया है आप उसको पूरा करेंगे। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।